पल्लो लटके रे मारो पल्लो लटके, पल्लो लटके रे मारो पल्लो लटके, जरा सा जरा सा जरा सा टेढ़ो हो जा बाल माँ।
दूल्हा है तैयार, दुल्हन है तैयार और दोनों का रोमांस भी है तैयार। Namanshaw रचा रहे हैं नेहा के साथ शादी और इसीलिए आज देखिए दूल्हा दुल्हन पहले से ही निकले हैं अपनी शादी की जोड़ी की शॉपिंग करने।
Hi guys, this is Namanshaw और मेरे साथ है मेरी बेस्ट फ्रेंड और मेरी बहुत जल्द होने वाली बीवी नेहा।
हाय।
हाय, और हम यहाँ पर आए हैं KALKI Fashions में आज तक के टीम के साथ, saasbahuaurbetiyaan के टीम के साथ, और यहाँ हम कुछ Wedding Shopping करने वाले हैं। तो आइए अंदर हमारे साथ और हेल्प कीजिए हमें सिलेक्ट करने में। I am sure,
मुझे यहाँ का कलेक्शन एक्चुअली जब भी मैं क्रॉस किया है यहाँ से, I have seen the collection and it's really nice, so we are very excited. जाके देखते हैं कि अंदर क्या ड्रेसेस हैं।
wow, they have great collection, बहुत अच्छा कलेक्शन है। नाउ मैं बुरी तरह कंफ्यूज होने वाला हूँ कि क्या पिकअप करना है और क्या नहीं।
और इसमें कलर्स भी बहुत ब्राइट है, सो हमें ब्राइट ही कलर्स चाहिए।
कलर्स, ब्राइट कलर्स, हमें ब्राइट कलर्स चाहिए। I think ये कैजुअल वेयर सेक्शन है। Hello sir, hi Naman.
या Okay sir.
Neha hi.
Sir, हमें ब्राइडल कलेक्शन देखना है जो नेहा पहन सके, so please help us out. कहाँ अच्छे वाले कलेक्शन है, नाइस ब्राइट कलर्स जो लेटेस्ट अभी आए हैं
मतलब आप प्लाजो में देखना चाहते हैं, सूट देखना चाहते हैं, क्रॉप टॉप, या उससे भी ब्राइडल चाहिए तो मेरा नीचे सेक्शन।
नीचे।
हाँ
अच्छा, तो पहले हम नीचे जाते हैं, ब्राइडल सेक्शन देख लेते हैं because वो मोर इंपॉर्टेंट है हमारे लिए इस वक्त, because हाँ, और ज़्यादा वक्त है नहीं हमारे पास।
ओके। हाँ, नहीं जरूरी है, वेडिंग के अंदर तो वही चाहिए आप। नहीं नहीं, welcome welcome sir.
<laughs>
दोनों कर रहे हैं शादी वाले गानों पर डांस
बन जा तू मेरी रानी, तेनू महल दवा दूंगा। बन मेरी महबूबा, मैं तेनू ताज पवा दूंगा। सुन मेरी रानी रानी, बन मेरी रानी रानी। शाहजहान मैं तेरा, तेनू मुमताज बना दूंगा। बन जा तू मेरी रानी, तेनू महल दवा दूंगा।
और साथ साथ दुल्हन अपना शादी का जोड़ा तलाश रही है तो दूल्हे ने भी अपनी शादी की शेरवानी फिक्स कर ली है। भाई कहते हैं ना, जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। लेकिन saasbahuaurbetiyaan आज Namanshaw और उनकी होने वाली दुल्हनिया के साथ निकला है इनकी शादी की जोड़ी की शॉपिंग के लिए। तो क्या तैयारी है इस वेडिंग की?
इंटरनेट में भी आप जाओगे, इंस्टाग्राम, फेसबुक, हम लोग काफ़ी दिनों से शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं। जो कलर हमारे दिमाग में है वो है वाइन। ये खाली एक हमें डर है कि कहीं ये रात को हाँ ब्लैक ना लगे, because हमारे वहाँ पर यूपी में आप शादी में ब्लैक नहीं पहन सकते।
हाँ, ज़्यादा काला तो नहीं दिखेगा।
मतलब इससे एक शेड लाइट हम लोग जा सकते हैं, सो that वो रेड भी दिखे और ब्लैक ना दिखे। देखो स्टेज पे बहुत लाइट होगा तो ब्लैक नहीं लगना चाहिए।
तो शायद नीचे ऐसा करके ये पिंक वाला रोज गोल्ड में टॉप पार्ट लेके ऐसा कर सकते हैं।
मुझे इसका वर्क मुझे अच्छा लग रहा है, नीचे अलग है, बट ऑब्वियसली ग्रीन कलर नहीं, in wine colour only. Let's see, let's see
ठीक है, मुझे वहाँ पे भी कुछ अच्छी चीज़ें दिख रही हैं, तो वहाँ चलें।
क्या, चलो,
ये पिंक में
because थोड़ा सा कॉकटेल और रिसेप्शन है तो थोड़ा सा इंग्लिश स्टाइल है, तो गाउन्स भी है।
नमन और नेहा की शादी तो कोलकाता में होगी, लेकिन शादी की तैयारी मुंबई में शुरू हो गई है। नेहा मिश्रा यानी नमन की दुल्हनिया को अपने लिए लहंगा, चोली और तरह तरह की चुनियां ढूंढनी है और मुंबई के कल्कि स्टोर में उन्हें मिले अपनी शादी के लिए एक रंग बिरंगे कपड़े।
Looking very pretty. Actually I can visualize you, मतलब 23rd को तुम कैसी लगोगी विद ऑल the हाँ दुल्हन मांग टीका and everything.
दुल्हन बन के
It's very nice यार। ये सब कलर हमने सोचा नहीं था कि इतना अच्छा लगेगा जैसा लग रहा है, बॉटल ग्रीन पे पिंक का। वाह।
मुझे भी बहुत अच्छा लगा।
मैडम जी देसी फैशन विलायती, बोली में घोली मीठी इलायची, हिले ऊंची फॉरेन रिटर्न नखरा, बातें बड़ी है हाय फाई, पिघला पिया पे एटीट्यूड वखरा।
तो वहीं पर नमन को भी मिल गई है उनकी शादी वाली शेरवानी।
तीन आउटफिट्स ट्राई कर लिए हैं, अब चौथा ट्राई कर रही है, तो मैंने सोचा मैं भी क्यों ना अपने लिए भी कुछ आउटफिट्स ट्राई करूं ताकि मैं उसे टक्कर दे पाऊँ। अभी क्या है, वो इतना सज धज के आ रही है और मैं कैजुअल शर्ट पहना हूँ तो मज़ा नहीं आ रहा है, इसलिए मैंने भी अभी एक शेरवानी डाल लिया है। I love this colour. अब डिपेंड करता है कलर सारा कि नेहा क्या पहनेगी, कौन सा लहंगा पहनेगी, उस हिसाब से मुझे अपना शेरवानी मैच करना है। ये सैड पार्ट है कि हमें अपना कलर चूज़ करने को नहीं मिलता, but anyways I don't mind.
भाई वैसे तो दुल्हन नेहा को पीच रंग की ड्रेस चाहिए, लेकिन यहाँ पर रंग बिरंगे ऑप्शंस हैं, इसलिए जरा तरह तरह के लहंगे ट्राई करें।
This colour is looking very nice Neha, very English, it's beautiful.
या
खाली हाथ थोड़ा सा ऑल्टर करके टाइट हो जाए। It's very nice, I like this colour. हम लोग वैसे भी पीच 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 कर रहे हैं, जस्ट यहाँ देखो ना mirror. I love the colour and it looks good on you.
मुझे बहुत मैंने सोचा नहीं था
जैसी करना गलो तुम हो, दूधो नहाओ फूलो फलो तुम, एलईडी जैसी करना गलो तुम, सबकी दुआ है ये नसीब रखना रे, जोड़ी सदा ये मुस्कुरा।
Wow, beautiful यार, सही लग रही हो।
इतना ब्यूटीफुल, तो मुझे लगता है पूरे शॉपिंग में तुमने मुझे नहीं बोला है। <laughs> So many times beautiful.
और जब दूल्हा दुल्हन रेडी है तो हो जाए एक शादी वाला डांस।
आसमां सितारों से छलकने लगा, चांद सा तुझे मुझ में चमकने लगा। रहूं तेरे यूं पास में, बनूं तेरा एहसास में, यार जी लूं तेरी हर सांस में।
शाम सा तू ढलता, तू सुबह सा है निकलता, तेरे साए में चलता, मैं हूँ साथ तेरे, मैं हूँ साथ तेरे।
अब जरा जानते हैं नमन और नेहा की लव स्टोरी।
यही इरादा।
हम एक शो में मिले थे, मैं स्टार वन पे एक शो कर रहा था, फिर कोई है, उसमें मैं गोस्ट बस्टर प्ले कर रहा था। Neha as in time pass के लिए उसमें एक छोटा सा कैमियो कर रही थी। इंस्टेंटली हम लोग बहुत अच्छे दोस्त बन गए। हम दोनों यूपी के हैं तो एक यूपी कनेक्शन भी था। She stays with her brother, उसका भाई मेरा बेस्ट फ्रेंड जैसा बन गया। सो फ्रेंड से बेस्ट फ्रेंड, बेस्ट फ्रेंड से अब जर्नी <laughs> एक लेवल और ऊपर हो चुका है।
इनके मन में ऐसा आया कि इन्हें मुझे प्रपोज करना है, तो उन्होंने पहले मेरे भाई को बोला कॉल करके, और मेरे भाई को बोला कि मैं करने वाला हूँ। सो ऐसा नहीं बोला कि करने वाला हूँ, उसने बोला you okay with it ना। सो मेरे भाई ने बोला कि हाँ यार, मतलब एक बेस्ट फ्रेंड अगर आपका जीवन साथी बनता है तो इससे अच्छी बात तो कोई हो ही नहीं सकती। सो एवरीबडी, सारे मेरे मॉम, इनके पेरेंट्स, हमारे पेरेंट्स, ये लोग सब काफ़ी टाइम से सोच रहे थे, बट ऐसा कुछ भी नहीं था। और
इनफैक्ट सभी को ही सोच रहे थे, जितने भी हमारे पुराने फ्रेंड्स हैं वो अब सब यही बोलते हैं, देखा तुम लोगों ने हमसे छुपाया ये बात, और हम बोल रहे हैं नहीं हमारे बीच में ऐसा कुछ भी नहीं था। I realized after point,
नहीं, इन्होंने प्लान करके रखा था, इन्होंने मुझे बस बताया नहीं था, तो मुझे नहीं पता था, पर इन्हें पता था कि इनको मुझसे शादी करनी है।
मतलब मैं लास्ट 2 इयर्स से मैं अपने आप को प्रिपेयर कर रहा था। मुझे कमिटमेंट का बहुत डर है, तो I was like mentally अपने आप को प्रिपेयर कर रहा था, हाँ मुझे शादी करनी है, शादी करनी है, शादी करनी है। मैंने ही प्रपोज किया और बहुत ऑकवर्ड प्रपोजल था, because अब जब आप बेस्ट फ्रेंड्स हो 8 साल से और अचानक से आप प्रपोज करने जाते हो तो आपको समझ में नहीं आता शुरुआत कहाँ से करें। तो इसके भाई ने मुझे फ़ोन किया कि नेहा बहुत अपसेट है, Naman just take her out somewhere, बहुत सैड है। I was like ठीक है। तो मैंने पूछा तुषार सुनना, मेरे दिमाग में एक चीज़ बहुत काफ़ी दिनों से चल रही है, तो do you think I should ask Neha for marriage? Is like Naman if you, इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता। तो मैंने ऐसे पूछा नेहा कहाँ हो तुम? She is like Naman I am very tired, I am going home, I am upset. I like चलो ना let's go out, I am feeling hungry. तो हम लोग डिनर कर रहे थे एंड मुझे याद है डिनर टेबल में ट्राई कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे ये क्वेश्चन पूछूँ, पर इसका चेहरा एकदम उतरा हुआ है, she was tired, she was exhausted, और मुझसे हिम्मत ही नहीं हुई पूछने की। तब इसे ठीक है मैं घर जा रही हूँ। अब इसका घर इस तरफ है, मेरा घर, मैं बोलता नहीं चलो मैं भी चलता हूँ, मैं वहाँ से रिक्शा का पकड़ के वापस आ जाऊँगा। She is like क्या हो गया इसको, जनरली ये भाग जाता है because ऐसे सोना होता है। फिर हम लोग जा रहे थे इसके घर की तरफ, तो मैं बोला अच्छा गाड़ी साइड में पार्क करो। <laughs> हम लोग गाड़ी साइड में पार्क कर रहे थे, तो that's when I popped up the question, अच्छा Neha what do you think, should we get married? सीधा <laughs> because मुझसे हो ही नहीं रहा था, मेरा कैसे फ्रेम करो, रोमांस मेरे अंदर नहीं है।
और मैंने बोला कि तो तुम सच में मुझे प्रपोज कर रहे हो? सो he is like हाँ मुझे तुमसे शादी करनी है। बट लाइक मैं इतनी शॉक थी, I was like पर हम तो फ्रेंड्स हैं ना, फ्रेंड्स कैसे शादी कर सकते हैं? तो उन्होंने मुझे बोला फ्रेंड्स ही तो शादी करते हैं।
तो मैंने बोला देखो अगर तुम मजाक कर रहे हो ना तो you leave the car right now. So he is like नहीं नहीं मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। तो मैंने बोला ठीक है, और ऑफ कोर्स मनी मन तो खुशी थी मैं।
वैसे दूल्हे राजा नमन बड़े ही रोमांटिक हो रहे हैं और जरा देखिए तो दुल्हन के लिए गाना गाया जा रहा है, डांस किया जा रहा है और दुल्हन भी दूल्हे का साथ दे रही है। भाई तभी तो जिंदगी की गाड़ी आगे बढ़ेगी।
जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा।
बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा न कोई है न कोई है न कोई था।
न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा।
तो नमन और उनकी दुल्हनिया को उनकी आने वाली शादी के लिए ऑल the best और इस शादी की हर जानकारी आपको देगा saasbahuaurbetiyaan। नुपुर मावची, मुंबई, आज तक।